गुड इवनिंग, जय भीम साथियों। मैं Dr. Ratan Lal काम की बात लाल की क्लास में आप सबका स्वागत करता हूं और पेश करता हूं AmbedkarNama एपिसोड नंबर 151। आज संविधान दिवस है। संविधान दिवस की आप सबको बधाई। और अगले दो एपिसोड में मैं बात करूंगा कि संविधान सौंपते वक्त वक्त 25 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, 25 नवंबर 1949 को Dr. Ambedkar ने संविधान सभा के समक्ष जो एक लंबा व्याख्यान दिया था, उसमें उन्होंने क्या-क्या बातें कही थी, इसके सारांश को मैं दो एपिसोड में समेटने की कोशिश करूंगा। तो बात शुरू करने से पहले एक खास अपील कि मैं Ratan Lal, मुझे किसी तरह व्यक्तिगत, किसी तरह की व्यक्तिगत आर्थिक सहयोग की जरूरत नहीं है। अगर आप सहयोग करना चाहते हैं तो सिर्फ ये करें कि video पूरा सुनें, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें, ब्लू बेल दबाएं और जहां-जहां हो सकता है मैक्सिमम लोगों के पास ये पहुंचाइए, पहली बात है। और AmbedkarNama को कैसे बेहतर बनाया जा सकता है, इसके लिए अगर आप कुछ सहयोग करना चाहते हैं तो आप कमेंट में अपना नंबर और नाम जरूर डालें। दूसरी बात है कि AmbedkarNama कोई कथा नहीं है, कि वदंती नहीं है। जितनी बातें मैं कहता हूं वो सारी बातें महाराष्ट्र सरकार और भारत सरकार ने जो आंबेडकर साहब की जो संकलित रचनाएं पूरी छापी हैं, जो वांग्मय निकाला है, उसके आधार पर मैं सारी बातें कहता हूं और पेज नंबर के साथ सब बात आपके सामने रखता हूं। तो इसलिए कथा नहीं है, थोड़ा सा आपको पेन होगा क्योंकि हमारे लोगों को आदत पड़ गई है न्यूज़ ज़्यादा सुनने की, न्यूज़, और उसमें भी थोड़ा सा चटकारे मार कर न्यूज़ सुनने वाली बात ज़्यादा मज़ा आता है। लेकिन ये थोड़ा गंभीर बात है, थोड़ा सा टाइम निकालना पड़ेगा, थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा। तब इसीलिए मैंने इसका नाम रखा है काम की बात, लाल की क्लास काम की बात। यहाँ मन की बात नहीं होती है। थोड़ा पेशेंस रखिए, पूरा video सुनिए और उसको फॉरवर्ड कीजिए, ग्रुप में शेयर कीजिए। ये, ये मेरा मेहनताना यही होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग सुने। और इसके अलावा मेरी कोई आर्थिक किसी से ना कोई अपील है, ना कोई मदद की चाहत रखता हूं। सो खैर बहरहाल चलिए अब कहानी शुरू करते हैं कि संविधान जब सौंप रहे थे 25 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को Dr. Ambedkar ने एक लंबा व्याख्यान दिया था। उस व्याख्यान में कई बातें उन्होंने बहुत विस्तार से उन्होंने कही थी। उन्होंने कहा कि जो संविधान निर्मात्री संस्था है Constituent Assembly, उसका निर्माण हुआ था 9 दिसंबर 1946 को, और जो ड्राफ्टिंग कमेटी जिसके वो चेयरमैन थे उसका निर्माण हुआ था 21 अगस्त 1947 को। तो 21 अगस्त 1947 से लेकर अगर आप देखेंगे तो दो वर्ष से थोड़ा सा ज़्यादा समय पूरा लगा था संविधान को संविधान को सौंपने में। तो इस दरमियान दिलचस्प कहानियाँ हैं और जानना चाहिए कि इस दरमियान कई आरोप लगे Dr. Ambedkar पर कि ज़रूरत से ज़्यादा समय ले रहे हैं और पैसे का अपव्यय हो रहा है। तो इसका जवाब Dr. Ambedkar ने कैसे दिया था, ये जरा दिलचस्प है, ये मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। उन्होंने कहा कि कुछ लोगों का कहना था कि असेंबली काम पूरा करने में काफी समय ले रही है, वह बड़े आराम से काम कर रही है और उस कारण सार्वजनिक धन का अपव्यय हो रहा है। इसके जवाब में Dr. Ambedkar कहते हैं कि यह कहना वैसा ही था जैसे रोम जल रहा था और नीरो बांसुरी बजा रहा था। और इसके बाद अंबेडकर एज ए गंभीर शोधकर्ता, रिसर्चर, उन्होंने अमेरिका, कनाडा, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया तमाम देश में संविधान बनने की जो प्रक्रिया थी उसका आंकड़ा उन्होंने दिया और बताया कि किस देश में संविधान बनाने कितना कितना समय लगा। कई देश में दस वर्ष लगा, कई देश में चार छह महीने में ही बन गए। तो उसका व्याख्या करते हुए उन्होंने कहा कि अमेरिका के संविधान बनने में कम समय इसलिए लगे कि वहां पर अनुच्छेद ही कम थे। भारत का संविधान बनने में थोड़ा वक्त इसलिए लग रहा था क्योंकि ये बहुआयामी आयामी, बहु संस्कृति, बहुत खाने का अलग है पैटर्न है, संस्कृति अलग है, बोली भाषा अलग है, तरह तरह के इंटरेस्ट ग्रुप एक, एक थे, इसलिए दो साल से थोड़ा सा ज़्यादा समय लगा। लेकिन ऑस्ट्रेलिया जैसे देश में दस बरस लगे समय। तो इसलिए Dr. Ambedkar पूरा डिटेल्स देते हैं, कभी भाषण को उठाकर पढ़िए तब मजा आएगा। फिर आगे कहते हैं कि एकाध यही अपवाद को छोड़कर, मैं नाम यहाँ नहीं लेना चाहता क्योंकि भाषण आप पढ़ें तब जाने कि नाम किसने लिया था कि अंबेडकर ज्यादा समय ले रहे हैं। तो कहते हैं एकाध अपवाद को छोड़कर संविधान सभा के सारे लोगों ने, जो प्रारूप समिति के लोग थे, उसकी तारीफ की, प्रशंसा की और इसके लिए Dr. Ambedkar सबको शुक्रिया अदा करते हैं, शुक्र कहते हैं कि शुक्रगुजार हूं। इसके बाद आगे वो कहते हैं कि मैं संविधान सभा में क्यों आया था, इसकी ये व्याख्या करते हैं Dr. Ambedkar. कहते हैं कि अनुसूचित जाति के हितों की रक्षा को छोड़कर मेरे अंदर कोई आकांक्षा नहीं थी, आकांक्षा नहीं थी संविधान सभा में आने के लिए, लेकिन अधिक जिम्मेदारी का काम करने के लिए मुझे जिम्मेदारी सौंपी गई और इसके लिए मुझे स्मरण किया जाएगा, इस बात की कल्पना मुझे नहीं थी।
इसलिए जब सभा ने प्रारूप समिति के अध्यक्ष के नाते मुझे चुना, तब मेरे आश्चर्य की कोई सीमा नहीं थी। इसका कारण समझिए, डॉक्टर अंबेडकर Congress के खिलाफ लगातार लड़ रहे थे और उसी सभा में, उसी सभा में Congress ने उनको प्रारूप समिति का अध्यक्ष बनाया था, इसलिए वो कह रहे हैं कि मुझे कोई सीमा ही नहीं थी कि मुझे ड्राफ्टिंग कमेटी का चेयरमैन बनाया जाएगा। तो ये दिलचस्प बात है और पॉलिटिकल टॉलरेंस समझना चाहिए। खाली राजनीति इसलिए नहीं कि राजनीति विरोधियों को गाली देना है, है ना, बेहतर जो टैलेंट है उसका इस्तेमाल करने की भी आदत डालनी चाहिए, चापलूसों के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए। लिखते हैं आगे, कहते हैं भाषण में कि प्रारूप समिति में मेरे मित्र अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर जैसे मुझसे अधिक बड़े, अधिक अच्छे व आर्थिक रूप से समर्थ लोग थे। फिर भी मुझ पर इतना विश्वास और भरोसा रखने के लिए संविधान सभा की पूरी समिति का मैं आभारी हूं, आभारी हूं। ये देखिए कटसी, पॉलिटिकल कटसी कहते हैं। उसके बाद पूरी प्रोसीडिंग की चर्चा होती है और कहते हैं कि, अ, Congress जिस तरीके से ड्राफ्टिंग कमेटी को पूरा अनुशासित तरीके से चलने देने में जो पूरा कार्रवाई हुई, उसके लिए जो कंट्रीब्यूशन है Congress को, जिसके खिलाफ वो लड़-, लड़ते रहे जिंदगी भर, तो Congress को शुक्रिया अदा करते हैं कि Congress ने बहुत तरीके से ड्राफ्टिंग कमेटी को चलने दी। कि Congress का लिगेसी ऑक्सफोर्ड कैम्ब्रिज से आ रहा था, सो जानते थे कि विरोधी के साथ भी कैसे बर्ताव करना है। तो उसके लिए डॉक्टर अंबेडकर शुक्रिया कहते हैं कि, और कहते हैं कि संविधान की प्रारूप समिति में सब व्यवस्थित रूप से चलने का श्रेय Congress को है। इसके आगे दिलचस्प कहते हैं कि ये इंडिविजुअल फ्रीडम की बात है, दल के अंदर डेमोक्रेसी की बात है। नोट कीजिएगा, आजकल दलों के अंदर दलदल है, डेमोक्रेसी नहीं है, सब पार्टियों के गुलाम होते हैं। लेकिन उस समय क्या हो रहा था ये देखिए, ये दिलचस्प है और मेरे लिए खास तौर से। कहते हैं कि यदि सारे सदस्यों ने अपने दल के अनुशासन के नियमों के अंतर-, अंतर्गत हाँ में हाँ गर्दन हिलाई होती तो संविधान सभा की कार्रवाई बहुत ही बोरिंग होती, निरुत्साहित होती। कि सब पार्टी का आया, हाँ में हाँ किया, हाथ उठाया, कोई विजडम नहीं, कोई क्रिटिकल असेसमेंट नहीं, तो बहुत ही बोरिंग होता। आजकल देखिए पार्लियामेंट में क्या हो रहा है, सब आता है व्हिप लेकर आता है, सर प्रणाम सर, मैं आपके साथ, यही होता है। उस समय देखिए क्या हो रहा है।
दलीय अनुशासन की कठोरता ने अगर होती, दलीय अनुशासन की कठोरता अगर होती तो इस समिति को गर्दन हिलाने वाले का जमावड़ा बना दिया होता कि हाँ मैं हाँ, है ना, बत्तख बना दिया होता सबको। सौभाग्य से विद्रोही सदस्य भी थे। उस, उनमें Shri Kamat, doctor P S Deshmukh, Shri Sindhwa, professor Saxena और पंडित ठाकुर दास भार्गव के नाम उल्लेखनीय हैं, जो उस समय ये लोग Congress के अंदर थे और Congress के पार्टी लाइन से अलग हट के, हट के बात कर रहे थे। आज कोई ये कह सकता है कि भाजपा के अंदर कोई भी नेता, उसके सहयोग कोई भी नेता पार्टी के हित से हटके अगर बात कर रहा हो, रेयरली एक आध कोई होगा उसको पार्टी से निकाल दिया जाता, टिकट नहीं दिया जाता है। लेकिन उस समय ये बात थी, Congress में रह के भी लोग ये बात कर रहे थे। फिर कहते हैं कि यद्यपि मैंने उनको सूच-, उनकी सूचनाओं को स्वीकार नहीं किया, पर इससे उनकी सूचनाओं का महत्व कम नहीं हो जाता है। सूचनाएं तो महत्वपूर्ण थी, सूचनाओं का महत्व कम नहीं हो जाता, अथवा समिति के कार्य को जीवंतता देने की उनकी कार्यवाही कम नहीं होती। उन्होंने वाइब्रेंट बनाया, लाइवली बनाया पूरे कमेटी को। मैं उनका आभारी हूं। आजकल के राजनेता अपने विरोधियों को सेट करने के लिए सीडी से लेकर और फर्जी मुकदमे से लेकर हर उनके बाथरूम से लेकर बेडरूम तक जाते हैं। याद रखें ये भाषण, इसीलिए मैं भाषण के कुछ अंश आपके सामने रख रहा हूं कि अंबेडकर Congress से लड़ते रहे, लेकिन सबको एक इंटेलेक्चुअल मतलब कटसी इसको कहिए, एक पॉलिटिकल कटसी, वो आभार व्यक्त कर रहे हैं। आगे कहते हैं, कुछ कुछ बीच बीच में से मैं लाइन दे रहा हूं और पूरी कथा तो लंबा है, पूरा उसमें नहीं जाना चाहता। कहते हैं कि मैं मानता हूं कि कोई भी संविधान अच्छा या बुरा नहीं होता। संक्षेप में समझा रहा हूं कि यदि उसको लागू करने वाले लोग कौन हैं, उनकी प्रकृति पे ये पूरा कहानी निर्भर करता है। अगर लागू करने वाले लोग अच्छे हुए तो बुरा से बुरा संविधान भी अच्छा होगा। अगर लागू करने वाले लोग बुरे हुए तो अच्छा से अच्छा संविधान भी बुरा होगा। ये बात एक कह रहे हैं। आज के संदर्भ में आप इस बात को एक बार तलाशने की कोशिश करिए। कहते हैं कि संविधान क्या है? संविधान बेसिकली मुख्य रूप से संसद, कार्य, कार्यकारी संस्था एग्जीक्यूटिव, और न्याय न्यायिक संस्था जैसे राजसत्ता के अवयवों की पूर्ति मात्र कर, कर सकता है। और इन अवयवों में कैसे राजनीतिक दल काम करेगा, कैसे भविष्य में काम करेगा, इसके बारे में कौन क्या कह सकता है? आने वाली पीढ़ी कैसे बात करेगी, कैसे राजनीतिक दल काम करेंगे, व्यवहार करेंगे। जैसे जिस समय जवाहरलाल Nehru थे उस समय जनसंघ की को, कोई हैसियत नहीं थी, बीजेपी अस्सी में पैदा हुई, उस समय Congress थी, कैसे काम करेगी इसके बारे में कौन कह सकता है? ये सारी बात इसमें कहते हैं। कहते हैं कि भारत के लोग और उनके राजनीतिक दल किस प्रकार व्यवहार करेंगे इसे कौन बता सकता है। लोकशाही से तानाशाही आ सकती है इसी संविधान का इस्तेमाल करके, इसी संविधान का इस्तेमाल करके लोकशाही से तानाशाही आ सकती है। लेकिन मैं आपको बता दूं, ये मेरी व्याख्या है कि उसी संविधान का इस्तेमाल करके तानाशाही को उखाड़कर लोकशाही स्थापित कर की जा सकती है, क्योंकि संविधान का पहला अक्षर है हम भारत के लोग। जिस दिन लोग चाहेंगे उस दिन किसी भी तरह की सरकार को उखाड़ कर नेस्तनाबूत कर देंगे। कहते लिखते हैं कि भारत के लोग और उनके राजनीतिक दल किस प्रकार व्यवहार करेंगे इसे कौन बता सकता है। वे अपना ध्येय प्राप्त करने के लिए संविधान का सहारा लेंगे अथवा अन्य किसी अथवा उसके लिए क्रांतिकारी मार्ग पसंद करेंगे, यह कौन कह सकता है। और यह बताने के लिए किसी देवदूत की आवश्यकता नहीं है कि यदि उन्होंने क्रांतिकारी मार्ग, मतलब विद्रोही मार्ग अख्तियार किया तो संविधान कि, कितना अच्छा से अच्छा क्यों न हो वो सफल होगा, उसको उखाड़ दिया जाएगा। आज भी उसी संविधान का इस्तेमाल करके मनु स्मृति के एजेंडे को लागू किया जा रहा है, संविधान की मूल भावना को तोड़ा मरोड़ा जा रहा है, है ना। सारा कुछ सार्वजनिक संस्थाएं बे, बेची जा रही हैं, बर्बाद की जा रही हैं। और लोकशाही तो है लेकिन उसमें लोक नहीं है, लोक की जगह तानाशाही आ गई, अघोषित आपातकाल है। और ये कहने में मुझे कोई आपत्ति नहीं है। इसके बाद Dr. Ambedkar अमेरिका के राष्ट्रपति, पूर्व राष्ट्रपति लेजेंडरी मैन जेफरसन के कई दृष्टांत को उद्धृत करते हैं कि जेफरसन ने क्या क्या कहा था कि संविधान को लेकर और भावी पीढ़ी को लेकर कि भावी पीढ़ी कैसा व्यवहार करेगी, क्या करेगी, ये कोई नहीं जानता है और कोई भावी पीढ़ी किसी का गुलाम नहीं होता है। जाहिर है कि जिस संविधान का विरोध जो लोग कर रहे थे, भारत के जिस संविधान का विरोध कर रहे थे जो लोग, जो अंबेडकर के पुतले जला रहे थे, हैं, जिस संविधान की प्रतियां जला रहे थे, उसी संविधान का इस्तेमाल कर करके वो लोग शासन में हैं और उसी संविधान की आत्मा की हत्या करने की कोशिश की जा रही है। साथियों, कहने के लिए बहुत सारी बातें हैं, लेकिन अगले एपिसोड में मैं इसको कंक्लूड करूंगा। मोटा मोटी और बात Dr. Ambedkar ने क्या कही, कहा था संविधान के बारे में, वो भी आपके सामने रखेंगे। तब तक के लिए शुक्रिया। लेकिन मेरा मेहनताना ये है कि आप video शेयर कीजिएगा, उसको सब्सक्राइब कीजिएगा और जन जन तक, घर घर तक पहुंचाना है। मेरे पास कोई संसाधन नहीं है, कुछ भी नहीं है, मोबाइल फ़ोन से बना रहा हूँ, आपके बीच भेज रहा हूँ। आपकी जिम्मेदारी है एक गांव-गांव, घर-घर इस मुहिम को आगे बढ़ना चाहिए। शुक्रिया साथियों, संविधान दिवस की बधाई। फिर कल आपसे मुलाकात होगी। Thank you very much.